नमस्कार। Indian Music में आज हम बात करेंगे हार्मनी तथा मैलोडी के बारे में। भारतीय संगीत के विकास के क्रम में कई परिवर्तन आए और कई संगीत प्रकारों ने जन्म लिए, जिनमें से दो मूल हैं हार्मनी और मैलोडी। संगीत के लिए दो बातों की आवश्यकता विश्व की सभी पद्धतियों में स्वीकार की गई है। पहला तो एक के बाद एक स्वरों की रचना होनी चाहिए जो रस व भाव उत्पन्न कर सके, चित्त यानी कि अपने मन को भी प्रसन्न कर सके। और जो दूसरा है वह है एक स्वर के साथ ही विभिन्न स्वरों का ऐसा मेल होना चाहिए जिससे कि स्वर का प्रभाव बढ़ सके। उदाहरण के लिए यदि एक गाने वाला अकेला गाता है तो उसका जो गायन है कुछ हल्का प्रतीत होता है। यदि उसके साथ में हारमोनियम, तल, तानपुरा, सारंगी, तबला आदि वाद्य भी बजें तो उसके गायन का प्रभाव बढ़ जाता है। एक के बाद एक स्वरों के उच्चारण को बोलचाल की भाषा में हम धुन कहते हैं, जो मेलोडी का अनंत और परिष्कृत रूप है और स्वरों के एक साथ उच्चारण को हम संहति कहते हैं, जो हार्मोनी का पर्याय है। सबसे पहले हम मेलोडी के बारे में बात करेंगे। स्वरों के क्रमिक उच्चारण या वादन को मेलोडी कहते कहते हैं। हमारा हिंदुस्तानी संगीत मेलोडी प्रधान है, क्योंकि क्रमिक स्वरोच्चारण ही भारतीय संगीत की विशेषता है। सभी में प्राय यह प्रकृति देखने को मिलती है कि यह मेलोडी पर आधारित है कि यह वर्षों प्रयोग व कलात्मक परिष्कार ने इसको रूप, राग का रूप प्रदान किया। यह राग ही हमारे संगीत का आधार है। आधुनिक संगीत की राग पद्धति एक विकसित मेलोडी का रूप है, क्योंकि इसमें कई नियमों का पालन होता है। जब हम मेलोडी शब्द का प्रयोग भारतीय संगीत के संदर्भ में करते हैं, तब हमें शास्त्रीय संगीत का ध्यान आता है। साधारणतया मेलोडी का अर्थ है स्वर का कोई भी धुन जिसमें स्वरों का क्रम हो, उसे हम मेलोडी कहेंगे। इस परिभाषा के आधार पर मेलोडी को निम्न बाता, बातों का होना आवश्यक है। मेलोडी में स्वरों का क्रम होना चाहिए, दूसरा है एक समय में एक ही स्वर सुनाई देना। तीसरा है स्वर क्रम के आधार पर स्वरों का समूह निश्चित करना। नेक्स्ट है स्वरों के विभिन्न रूप रूप प्रयोग में आ सकते हैं, जैसे सीधे स्वर लेना, कर्ण स्वर लेना, मीड़ में स्वर लेना। नेक्स्ट है लय द्वारा विभिन्न क्रमों की रचना करना। राग में कुछ स्वर निश्चित होते हैं जिनका पालन कलाकार को करना ही पड़ता है। किसी राग में गंधार, धैवत, निषाद ये स्वर कोमल लग रहे हैं तो प्रत्येक बार गायक को अपने गायन में इसी रूप को लेना होगा। प्रत्येक राग में निश्चित स्वर वादी तथा संवादी होते हैं। उन्हीं के आधार पर गायक अथवा वादक एक ही राग में विभिन्न स्वर क्रमों को उत्पन्न करता है। जैसे राग मालकौंस में स्वर क्रम नी सा ग म ध नी सा, जिसमें कि गंधार, धैवत और निषाद कोमल है। इसका अवरोह आएगा सा नी ध म ग सा, इसमें भी निषाद, धैवत और गंधार स्वर कोमल है। गायक इस मूलभूत स्वर क्रम के आधार पर नवीन स्वर क्रमों की रचना करेगा। इस प्रकार नियमबद्धता, कलाकार की स्वतंत्रता दोनों मिलकर अलौकिक संगीत में विभिन्नता में एकता उत्पन्न करते हैं। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है मेलोडी संगीत में स्वर क्रम का विशेष महत्व है। अब इसका विशेष महत्व इसलिए माना जाता है क्योंकि किसी विशेष स्वर क्रम में लय स्वतः ही प्रवेश कर जाती है। मेलोडी में स्वरों का क्रम रखने का कोई नियम नहीं है, केवल मधुरता के आधार पर सप्तक के स्वरों को अनेक क्रमों में रखा जा सकता है। मेलोडी में कम से कम दो स्वर होने चाहिए क्योंकि दो स्वरों के बिना क्रम नहीं आ सकता है और अधिक से अधिक कितने ही स्वर हो सकते हैं। आज शास्त्रीय संगीत ने इस रूप में बहुत उन्नति कर ली है।
इसके कलात्मक और अलौकिक रूप को देखकर पश्चिम के विद्वान भी इस रूप, इस ओर झुक रहे हैं। कहने का अर्थ यह है कि मेलोडी में सबसे मेन जो रहता है हमारा, स्वरों का क्रम बराबर रहना चाहिए, एक के बाद एक स्वर आन, आने चाहिए। स्वरों का जो रूप है वह बदल सकता है, पर स्वरों का क्रम रहना चाहिए। स्वर में जो स्वरों का क्रम रहता है उसमें रंजकता रहनी चाहिए और रंजकता के आधार पर ही गायन व वादन होता है। और जो स्वरों का विभिन्न क्रम रहता है उसमें जो लय है वह समान रहनी चाहिए। समूह आधा स्वर क्रम के जो समूह हैं वह निश्चित होने चाहिए। तो ये छोटी छोटी बातें हैं जिनका हमें ध्यान रखना है और मेलोडी के बारे में हम यही कह सकते हैं कि स्वरों के क्रमिक उच्चारण और वादन, यानी कि क्रम से उच्चारण जो हम करते हैं उसे हम मेलोडी कहते हैं। धन्यवाद।